शाहरुख खान 15 साल के थे जब पिता ताज महबबत का इंतकाल हो गया था उन्हें कैंसर था परिवार पराफ़ता पड़ी और यहां से शुरू हुआ रोमांस के किंग कहे जाने वाले शाहरुख खान का संखर्श शाहरुख खान को अगर किसी को जानना हो तो वो पहले पाकिस्तान के पेशावर को जाने जहां से उनके पिता पैदल दिल लिया थे और खान अब्दुलगफार खान के साथ मिलकर भरत की आजादी के लिए लड़े थे शाहरुख खान के दादा सुभाश चंद्र बोस की आर्मी में मेजर थे शाहरुख खान की कहारी में पेशावर है दिली है और माया नगरी मुंबई और इसके अलावा दुनिया की सबसे खुबसूरत जगहों में शुमार सुर्ट्जर लेंड भी दो नवबबन 1965 को जनमे शाहरुख के पिता और उनकी मा के मिलने का किस्सा भी पड़ा फिल्मी है रसल ताज मुहमद इंडिया गेट पर अपने दोस्तों के साथ घूम रहे थे तब ही एक कार आई और डिवाइडर से टकरा गई फातिमा बेहोश पड़ी थी ताज आगे आए और दोस्तों के साथ मिलकर उस लड़की को अस्पता ले गए खून बहुत ज़्यादा बहच चुका था उन्होंने खून भी दिया लड़की की सगाई मशूर क्रिकेटर अबास अली बेग से हो चुकी थी ये लड़की थी लतीफ फातिमा खार एक्सिलन्ट के बाद यादाश चुकी थी ताज फातिमा को कॉलेच छोड़ने जाते और उनका पुरा खयार रखते थे धीरे धीरे उन्हें फातिमा से प्यार हो गया फातिमा के पिता से शादी के लिए बात की तो उन्हों ने कहा मेरी छोटी बेटी से शादी कर लो ताज ने कहा मैं शादी फातिमा से ही करूँगा ताज मुहम्मत के प्यार के आगे परिवार को हार बाननी पड़ी और दोनों की शादी हो गई बहुत कम लोग ये जानते हैं कि शाहरुख खान के पिता ने मेबात से आम चुना भी लड़ा था लेकिन हार गए थे राजनीती से उनका मन भर गया कांधी नहरु परिवार से ताज मुहम्मत की नजधी की थी लेकिन वो बड़े स्वाभिमानी आदमी थे घर चलाने के लिए ताज मुहम्मत ने दिल्ली के रश्यन कल्चर के सामने चाय की दुकान खोली दुकान चल गई और पिर ताज मुहम्मत ने छोले भटूरे बनाना भी शुरू कर दिया शारुख खान तबार साल के थे और वो कभी-कभी दुकान पर जाते थे ताज मुहंबद ने NSD में कैंटीन भी चलाई इस बीच मा फातिमा एक समाज सेवी संगठन में सोशल मजिस्ट्रेट की नौकरी करने लगी शारू के नौ फिल्मों में उनके किरदार का नाम राहूल है अब तक 6 फिल्मों में शारू खान ने विलन की भूमिका निभाई है उनके करियर में 16 फिल्में ऐसी हैं जिन में उनका करदार मर जाता है बॉलिवुट के सरताज बन चुके SRK की हिंदी बहुत कमजोर थी मा ने एक बार कहा था कि हिंदी में अच्छे नंबर लाओगे तो मूवी दिखाऊंगी शारू को उस साल सबसे ज़ादा नंबर हिंदी में ही आए लोग इस बात पर यकीन ना करें लेकिन ये सच है कि शारू खान को आईस्क्रीम खाना पसंद नहीं है बॉलिवूट के बादशा को घुर सवारी का फोबिया है 1994 में शारू की फिल्म कभी हां कभी ना रिलीज हुई थी फिल्म के रिलीज के दिन शारू ने एक थीएटर काउंटर पर बैट कर टिकेट बेचा था इस फिल्म के लिए उन्हें 25,000 रुपे दिये गए थे पहुआ हुआ पेजामा ही पहन दे हैं इसका कारण पूछे जाने पर उन्होंने एक बार मजाक में कहा था क्या पता दोस्त सपने में किस से मुलाकात हो जाए 1980 में पिता की कैंसर से मौथ हो गई और 26 से भी कमुम्र में शारूख खान की माँ फातिमा भी चल बसी से पहले ही वो इस दुनिया को अलविदा कह चुकी थी शारुख खान के शुरुवाथी पढ़ाई दिल्ली के सेंट कॉलंबिया स्कूल से हुई शारुख स्कूल के दिनों से होकी फुटबॉल और क्रिकेट में काफी दिल्चसपी रखते थे शारुख को करीब से जानने वाल इस एकनोमिक्स में इसनातक किया है शारुख खान ने जामिया से मास कम्यूनिकेशन में पीजी के लिए दाखिला भी लिया था लेकिन अपनी एक्टिंग करियर को आगे वढ़ाने के लिए बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी और बैरी जॉन से एक्टिंग सीखने लगे ज शारुख खान दुनिया के दूसरे सबसे अमीर एक्टर थे विदेशों में शारुख खान की दीवान की ऐसी है कि कहा जाता है कि वो जब भी बरलिन में होते हैं तो वहां का ट्रैफिक थमसा जाता है शारुख खान ने गौरी से शादी किये अपने पिता की तरह इन दोनों की भी लविस्टोरी बड़ी दिल्चस्प है गौरी पारंपरिक हिंदू-पंजाबी परिवार से आती है दोनों की पहली मुराखा दिल्ली में हुई थी शारुख अक्सर गौरी को गौरी तेरा गाउं बड़ा प्यारा गाना गाकर चिरहाते थे 13 साल तक शारुख ने गौरी को प्यार की बात नहीं बताई और एक दिन अचानक शारुख ने कहा गौरी मैं तुमसे ही शादी करूँगा दोनों के रिष्टों के बारे में जब गौरी के परिवार को पता चरा तो गौरी का घर से निकलना कम हो गया लेकिन शाहरुख खान लगे रहे अपने प्यार को पाने के लिए शाहरुख गौरी के भतीजों को थियेटर ले जाते, डिस्को ले जाते इस तरह से गौरी के परिवार वालों को उन्होंने अपने पाले में खीच लिया शाहरुक को गौरी का दूसरे लड़कों से मिलना पसंद नहीं था वो गौरी को कहते थे मैं ये नहीं कहता कि तुम मेरे साथ बैठो लेकिन दूसों के साथ मैं तुम्हें देख नहीं सकता शारुक गौरी के बाल खुले होने पर भी नाराज हो जाते थे क्योंकि वो मानते थे कि खुले बालों में गौरी बेहत खुबसूरत रख भी है और मैं नहीं चाहता कि उसकी इस खुबसूरती को कोई और देखे बहुत कम लोग ये जानते हैं कि शारुक पहली बार गौरी के लिए ही मुंबई आये थे गौरी किसी रिष्टेदार के यहां मुंबई आई थी शारुक को पता था कि गौरी को समंदर देखना पसंद है इसलिए वो हर शाम गौरी को मुंबई के बीचों पर ढूंडते और एक दिन गौरी बीच पर मिली गई शारुक को देखकर गौरी उनके गले लगकर फूट फूट कर रोई टीवी से शुरुबात करने वारे शारुक ने दिल दरिया, फौजी, सरकस जैसे सीरियल्स के दम पर अपनी एक अलगी पहचान बना ली थी लेकिन जैसा कि उनकी मा कहा करती थी कि मेरा बेटा एक दिन बड़ा स्टार बनेगा उन्होंने अपना संघर्ष नहीं छोड़ा और बन गए रोमान्स के किंग शारुक खान पहली बार दीवाना में बड़े परदे पर दिखे थे दीवाना में दिव्या भारती और इशी कपूर थे लेकिन शारुक खान सब की नदरों में आ चुके थे शारुक के फिल्मी कर्यर को नस्दीक से जनने वालों का मानना है कि टर और बाजीगर उनके कर्यर की वो शुरुवाती फिल्म थी जिसने ये बता दिया था कि दिल्ली का ये लड़का आने वाले सालों में मुंबई पर राज करेगा दरसल शारुख खान का एक जादू ये भी है कि जब आप उन्हें देखते हैं तो उनकी बराई काइनात में चले जाते हैं जहाँ कोई दूसरा होता ही नहीं 1995 में शारुख खान निर्देशक निर्माता प्रेम लालवानी की फिल्म गुड्डू का हिस्सा बने थे जिसके पैसे से उन्होंने मुंबई में अपना पहला फ्रेट लिया था 2001 में शारुख ने महस 13.32 करोण में बांदरा के समुद्र किनारे वाला विला वियना लिया था जिसका नाम बाद में जन्नत रखा था इस घर में आने के बाद उनकी सभी मन्नते पूरी होने लगी तो उन्होंने घर का नाम बदल कर मन्नत रख दिया शारुख खान को रोमांस का किंग कहा जाता है देवदास, फ्लीर जारा, दिल तु पागल है डीदी एलजे जैसे फिल्मों ने उन्हें भारत का नया सुपरस्टार बना दिया 2006 में फरहान अख्तर ने डॉन की रीमेक बनाई और शारुख के एक्शन अफ़तार को लोगों ने खुब पसंद किया माईनेमिस खान से उन्होंने अपनी एक्टिंग स्किल दिखाई तो मनीश शर्मा की फैन आनंद एल रोय की जीरो राहुल ढोलकिया की रईस जैसे फिल्मों के जरीए उन्होंने एक्सपेरिमेंट भी किया शारुख खान की सबसे बड़ी फैन फॉलोइंग लड़कियों के बीच है लेकिन बहुत कम लोगों को ये मालू है कि केंखान सबसे ज़्यादा लड़कियों से ही शर्माते है यही नहीं शारुख को लड़कियों से डर भी लगता है शारुख खान की सबसे बड़ी खुबी यह है कि वो आँखों से बात करते हैं ये बात तब की है जब सल्मान और शारुक के भी 36 का आकड़ा था। सल्मान से किसी शो में पूछा गया शारुक खान में आपको क्या अच्छा रगता है। सल्मान का जवाब था उसकी आखे बहुत बोलती है। शारुखान साधारन किरदार को असाधारन बनाने का नाम है। शारुखान बॉलीवूट के फिल्मों के लिए एक नया वैश्विक बाजार देने का नाम है। शारुखान कोई एक्सिदेंटल स्टार नहीं है। मध्यमवर्ग से निकला एक लड़का है जिसने अपना बचपन और अपनी जवानी किराए के घर में गुजारी। शारुखान उसस्तारडम का नाम है जिससे पड़े ही करीने से सजाया गया है। दिल्ली का एक लड़का जिसकी नानी ने उसका नाम अबदुल रह्मान दखा था लेकिन पिता ने शारुख नाम रख दिया। कहते हैं नाम का पहुत असर होता है। शाह मतलब बाद्शाह और रुख माने शेहरा। पिता ने नाम रखा और देखिये शाहरुख सच में बादशाह बन गए